Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ यहाँ पे सितंबर के लिए बेस्ट फाइव Intraday Trading के Stocks की लिस्ट, जिनके अंदर यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि एंट्री कहाँ पे करें, टारगेट क्या लगा के रखना है और स्टॉप लॉस क्या बनेगा। मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, तो आपको खुद से रिसर्च करनी है और फिर ही आपको किसी प्रकार का ट्रेड है वो प्लान करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, साथ में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसमें मिल जाएगा, जाकर के आप ज्वाइन कीजिए, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है और साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस भी कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं जो चार्ट है उसके ऊपर। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले ओपन कर लिया है नाल्को का चार्ट और नेशनल एल्यूमिनियम जिसको बोलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन है, इस हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर ये बार बार में सपोर्ट लेता है और यहाँ पे सपोर्ट लिया है, ये यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्टिंग हुई और ये वापस से अपसाइड में निकलने की शुरुआत कर चुका है। यहाँ पे इसका ट्रेंड आप देख सकते हो कि ये जो लो क्रिएट हुआ है ये यहाँ पे प्रीवियस लो है, प्रीवियस लो है, ठीक है, यहाँ पे प्रीवियस लो है, ठीक है, यहाँ पे एक हाई है, यहाँ पे एक हाई है, यहाँ पे एक हाई है और ये एक बन चुका है। तो आप देख सकते हो कि जो न्यू लो क्रिएट हो रहा है उसको प्रीवियस लो को काट नहीं कर, यहाँ पे नीचे नहीं काट पा रहा है और अपर साइड के अंदर ये जाकर के हाई जो है बना हुआ है उसको काट रहा है, तो इसका ट्रेंड अपसाइड के अंदर सेट हो रखा है। तो यहाँ पे आप अपसाइड के अंदर प्लान कर सकते हो। 192.5 का एंट्री लेवल होगा और टारगेट होंगे 195 का पहला टारगेट, 196 का सेकंड टारगेट। स्टॉप लॉस आपको 191 के ऊपर लगा के रखना है। और चीन का एक स्टिमुलस पैकेज टाइप से आ रहा है या फिर वो मेटल सेक्टर के अंदर एक ग्रोथ लाने की बात कर रहे हैं, तो उस चक्कर के अंदर आज आप देख सकते हो कि हर एक मेटल जो कंपनी है उसके अंदर अच्छी खासी मोमेंटम आपको देखने को मिल रही है, तो ये कंटिन्यू रह सकती है। दूसरा जो स्टॉक है सेम यहाँ पे आप देख सकते हो कि हिंडाल्को है, नाल्को के जैसे ही कंपनी है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये एक ब्रेकआउट कर चुका है और ब्रेकआउट के अंदर आप देख सकते हो कि ये डे हाई निकालता है, तो इसके अंदर मोमेंटम कंटिन्यू रह सकता है। तो 720 के ऊपर निकले तो आप एंट्री कीजिएगा। 727 पहला target, 735 second target and stop loss आपको 715 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा सेकेंड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो यहाँ पे थर्ड नंबर का स्टॉक है वो हमारा है हिंदुस्तान कॉपर, ठीक है, फिर से एक मेटल सेक्टर की कंपनी और यहाँ पे आप देख सकते हो कि काफी अच्छी मोमेंटम थी, उसके बाद में काफी अच्छी करेक्शन कर चुका है, कंप्लीट हो चुकी है ऑलमोस्ट। तो यहाँ पे इसने जो ये हाई बने हुए थे उनको निकाल दिया है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि अब नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस होगा यहाँ पे ये जो एरिया है उस एरिया के अंदर रेजिस्टेंस होगा और उसके बाद में ये अगर निकलता है तो इसके अंदर काफी अच्छी मोमेंटम आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे आप 343 के ऊपर निकले तो आप एंट्री कीजिएगा 346 पहला टारगेट बनेगा, 349 सेकंड टारगेट बनेगा, एंड स्टॉप लॉस आपको 340 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा थर्ड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो फोर्थ नंबर का स्टॉक है वो है बीएचईएल भेल। यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि काफी अच्छी एक अपसाइड बनी थी, उसके बाद में यहाँ से ही ये एक करेक्शन का ही टाइप होता है और यहाँ पे इसने करेक्शन की। डाउन साइड के अंदर ये जो एरिया है यहाँ पे आप देख सकते हो कि पहले रेजिस्टेंस फेस किया था, उसके बाद में यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, ऊपर से जब नीचे आया तो यहाँ पे सपोर्ट फेस किया। तो ये क्या है, resistance become resistance become support, ठीक है। तो यहाँ पे सपोर्ट बन गया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, ये Intraday के अंदर मोमेंटम आई थी, ठीक है, लेकिन ये वापस से चला गया था यहाँ पे। यहाँ पे सपोर्ट एरिया के पास में इसने कंसोलिडेशन किया है, डबल बॉटम क्रिएट किया है और ये निकल चुका है। यहाँ पे अगर मैं एक चीज आपको और बताऊं, कंफर्मेशन देखना आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो प्राइस है ये एक लो क्रिएट हुआ, ये एक न्यू लो क्रिएट हुआ, तो इस न्यू लो ने प्रीवियस जो लो है उसको ब्रेकडाउन तो दिया यहाँ पे, लेकिन आरएसआई ने यहाँ पे अपसाइड के अंदर डायरेक्शन है, आरएसआई ने क्या किया है यहाँ पे एक पॉजिटिव डाइवर्जेंस है, ठीक है, वो दिखाया है। तो यहाँ पे क्या क्या कंडीशंस हो गई, आरएसआई है उसका पॉजिटिव डाइवर्जेंस, ठीक है, फर्स्ट कंडीशन। दूसरी कंडीशन की हम बात करें तो यहां पे आप देख सकते हो कि अच्छी खासी डाउन साइड के बाद में इसने डबल बॉटम है वो क्रिएट कर दिया है। साथ में आप देख सकते हो कि सपोर्ट एरिया ऑलरेडी यहां पे बना हुआ है। तो तीन कंफर्मेशन है, ये अपसाइड के अंदर ब्रेकआउट कर चुका है, तो यहां पे अच्छा खासा सपोर्ट एरिया बैठा हुआ है, तो यहां से अपसाइड में जाना बनता है। तो ये सब चीजें आपको देखनी आनी चाहिए, ठीक है। अब हम यहाँ पे इसके जो लेवल हैं उनकी बात कर लेते हैं। तो 283 ये हमारा एंट्री लेवल होगा, 286 पहला टारगेट बनेगा, 288 सेकंड टारगेट बनेगा एंड स्टॉप लॉस आपको 281 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा फोर्थ नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो लास्ट नंबर का स्टॉक है वो हमारा है पावर ग्रिड, ठीक है। पावर ग्रिड के अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो ट्रेंड लाइन थी, ठीक है, यहाँ पे अपसाइड के अंदर ये इस एरिया के अंदर काम कर रहा था और यहाँ पे इसने ब्रेकडाउन दिया है, लेकिन यहाँ पे ज्यादा नीचे नहीं गया है। प्रीवियस के अंदर आप देख सकते हो कि इस एरिया के अंदर बहुत बार इसने सपोर्ट यहाँ पे लिया था, तो यहाँ पे ब्रेकडाउन नहीं दिया है। ऊपर के अंदर ये निकल चुका है, ये जो रेजिस्टेंस एरिया था इसका ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है, तो ये जैसे ही निकलेगा तो ये अपसाइड के अंदर जाएगा और अपसाइड के अंदर एक बार ये जो ट्रेंड लाइन है ये इसका रेजिस्टेंस जरूर देगी, लेकिन ट्रेंड लाइन के बाद में हम देखेंगे कि क्या करना है। 351 हमारा एंट्री लेवल होगा, 354 एंड 356 ये हमारे दो टारगेट होंगे। स्टॉप लॉस आपको 349 के ऊपर लगा के रखना है। तो इस वीडियो के अंदर हमने यहाँ पे बेस्ट फाइव Intraday Trading के Stocks हैं वो डिस्कस किए हैं। यहाँ पे हमने स्टॉप लॉस क्या लगाना है, एंट्री कहाँ पे करनी है और टारगेट क्या बनेगा, ये सभी चीजें डिस्कस की हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आप, आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.